इन दिनों बॉलिवुड में बॉयकॉट के साथ साथ जुबानी जंग का भी ट्रेंच सोशल मीडिया पर बना हुआ है। इसी बीच फिल्म डारेक्टर विवेक अगनी होतरी ने रनबीर कपूर आलया भट की अपकमिंग फिल्म ब्रह्मास्त्र के बारे में बात करते हुए आयान मुखर जी के बारे में कुछ ऐसा कह दिया है। फिर आप अपने डारेक्टर को इस फिल्म का प्रमोशन करने भेज देते हैं जो ठीक तरह से ब्रह्मास्त्र शब्द का उचारन भी नहीं कर पाते हैं। अरोप लगाया। उन्होंने कहा। वो लगीटी क्यू कमिनीटी के बारे में बात करते हैं। लेकिन वो खुद इसका मजाक उड़ाते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि करन जोहर की फिल्म में अकसर लगीटी क्यों उड़ाती है। क्यूं? और फिर वो एक्टिविजम के बारे में बात करते हैं। वेल बता दें कि रनबीर कपूर आलया भट की फिल्म ब्रह्मास्त्र 9 सितंबर को वॉक्स आफिस पर रिलीज होगी। फिल्म कितना कमाल कर पाएगी ये तो देखने वाली बात है। खेर विवेक अगनी होतरी के इस बयान के कारण करण और आयान मुखर जी का क्या रियाक्शन होगा? ये काफी इंट्रेस्टिंग है। और अगर ऐसा कुछ होता है तो इस बयान बाजी में नया मोड देखने को मिलेगा। वेल बॉलेवुड में छुड़ी ये जुबानी जंग कब खत्म होगी? इस बारे में भी कुछ कहना मुश्किल है। वेल इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है? विवेक अगनी होतरी के इस बयान से आप केतना सहमत हो? नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताइए। Also, do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube.